Good morning students. आज Inorganic Chemistry का second chapter chemical bonding important topic है। इसमें Chemical Bonding में भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है अपने पास एमओटी है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। आप देखोगे कि नंबर ऑफ क्वेश्चन देखोगे 2019 में आए हुए क्वेश्चनों में आप देखेंगे मैक्सिमम क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो कहाँ से पूछे गए हैं, एमओटी से पूछे गए हैं। इसलिए जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनसे रिलेटेड जो जो क्वेश्चन और बन सकते हैं उनके बारे में भी अपन बात करते जाएंगे। पहला क्वेश्चन आया हुआ है जो according to molecular orbital theory which of the following is true with respect to lithium plus Li2 plus and Li2 minus। आणविक कक्षक सिद्धांत के अनुसार Li2 plus तथा Li2 minus के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन, कौन सा असत्य है? Li2 plus and Li2 minus। सबसे पहले सबसे पहले अपन इनका बॉन्ड ऑर्डर देखते हैं, बंध क्रम देखते हैं। Li2 plus and Li2 minus, Li2 plus and Li2 minus। अपन ने एक चैप्टर पढ़ा था Chemical Bonding, उसमें अपन ने इनकी ट्रिक पढ़ी थी, तो अपन ने देखा था बॉन्ड ऑर्डर इसका भी कितना आ रहा है, पॉइंट फाइव आएगा, और इसका बॉन्ड ऑर्डर भी कितना आएगा, पॉइंट फाइव आएगा। दोनों का बॉन्ड ऑर्डर कैसा है, दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम है, दोनों का बॉन्ड ऑर्डर कैसा आ रहा है, सेम आ रहा है। तो फिर अपन किससे डिसाइड करेंगे कौन सा स्टेबल है, कौन सा कम स्टेबल है, या दोनों स्टेबल है, दोनों अनस्टेबल है। दोनों स्टेबल तो है, किसी का बॉन्ड ऑर्डर अगर कुछ ना कुछ आता है तो मतलब दोनों की स्टेबिलिटी तो है। अगर किसी का बॉन्ड ऑर्डर जीरो आता है तो मतलब उसकी स्टेबिलिटी नहीं है। किसी का भी बॉन्ड ऑर्डर जीरो आए मतलब दो एटम के बीच में कोई बॉन्ड नहीं है तो वो स्टेबल नहीं है। जैसे कि अपन एक एग्जांपल लेते हैं, हीलियम He2, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, जीरो, तो मतलब इस कंपाउंड का, इस मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन नहीं होता, इस मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन नहीं होता। इसी हिसाब से अपन ने इनका बॉन्ड ऑर्डर काउंट करके देखा तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आ रहा था पॉइंट फाइव, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ रहा है पॉइंट फाइव है, तो दोनों स्टेबल, और दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन है? वैसे तो अपना आंसर मिल गया कि बोथ आर स्टेबल, पर फिर भी अपन आगे देखते हैं कि दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन है। जब भी ऐसा देखना है तो जिसके एंटी बॉन्डिंग में, जिसके एंटी, अगर किसी का बॉन्ड ऑर्डर सेम एटम के, सॉरी मॉलिक्यूल के लिए बात कर रहा हूं, ये भी लिथियम मॉलिक्यूल है, ये भी लिथियम मॉलिक्यूल है, दोनों ही सेम मॉलिक्यूल हैं, उनके लिए अपने को ये फैक्टर लगाना है कौन सा, किसी के भी एंटी बॉन्डिंग, प्रतिबंधित एंटी बॉन्डिंग में जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे उसकी स्टेबिलिटी उतनी कम होगी। मैं फिर बोल रहा हूं आपको कि ये कब देखना है, जब सेम मॉलिक्यूल हो, यहाँ भी लिथियम है यहाँ भी लिथियम है, तब ये फॉर्मूला लगाना है क्या, जिसके भी एंटी बॉन्डिंग में जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे वो उतना कम स्टेबल होगा। तो इसमें तो आंसर अपन लगा लेते हैं, अपना थर्ड आंसर आ गया। नेक्स्ट अपन देख लेते हैं कि इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन है। इनमें दोनों में से ज्यादा स्टेबल के लिए अपन देखें, इनका एनर्जी डायग्राम बनाना पड़ेगा। इनका एनर्जी डायग्राम अगर बनाएं, एनर्जी डायग्राम में अपन देखते हैं ये एनर्जी डायग्राम बना रहे हैं अपन इनका। ये वन एस था एक लिथियम का, ये दूसरे लिथियम का वन एस इलेक्ट्रॉन थे दो, इलेक्ट्रॉन तो थे दो। इधर देखा टू एस वन, इधर भी क्या है टू एस वन, दोनों वन एस वन एस आए, एक दूसरे पर ओवरलैप किया। अपने को पता है जब भी एस एस ओवरलैप होगी तो क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा। तो ये कौन बन गया, सिग्मा वन एस बन गया। क्या बन गया, सिग्मा वन एस। तो ये क्या बन जाएगा, सिग्मा एंटी बॉन्डिंग है, सिग्मा वन एस स्टार बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सिग्मा वन एस स्टार। इसका नाम क्या होगा, सिग्मा टू एस। इसका नाम क्या होगा, सिग्मा टू एस स्टार होगा। क्या होगा, sigma two S star. Electron fill करना अपन स्टार्ट करें, यहां पर वन, यहां पर वन, टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए अपने पास सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए हैं। तो अपन ने फिल किया टू फोर फाइव एंड सिक्स। ये किसके लिए लिखा है, ये अपन ने लिथियम मॉलिक्यूल एल आई टू के लिए लिखा है, सिंपल एल आई टू के लिए लिखा है। इसका बॉन्ड ऑर्डर अपने के देखा कितना आ गया, इसका बॉन्ड ऑर्डर लिया एल आई टू का बॉन्ड ऑर्डर आएगा वन। अपने को एल आई टू से एक तो अपन ने बनाया माइनस और एक अपन ने बनाया एल आई टू प्लस बनाया। इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर देखते हैं। एल आई टू माइनस बनाएंगे तो इलेक्ट्रॉन कहाँ फिल करेगा, इलेक्ट्रॉन ऊपर एंटी बॉन्डिंग में फिल करेगा। किसमें करेगा, एंटी बॉन्डिंग में फिल करेगा। तो एंटी बॉन्डिंग में अपन इलेक्ट्रॉन देखते हैं कितने हुए, टू एंड वन थ्री। तो यहाँ एंटी बॉन्डिंग एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन कितने आए, थ्री है एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन। जबकि यहाँ एल आई टू प्लस में अगर अपन काउंट करें तो अपने को देखा कि ये क्या नहीं होगा, यहां भी नहीं होगा। दोबारा डायग्राम अपन बनाएं, इलेक्ट्रॉन रिमूव कहां से हो गया, एल आई टू प्लस में, यहां से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गया। तो एंटी बॉन्डिंग में अब इलेक्ट्रॉन कितने अपने पास, दो। तो यहां एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन कितने आए, दो। तो किसके एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, एल आई टू माइनस के एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, तो कम स्टेबल हुआ ये। तो ज्यादा स्टेबिलिटी अगर देखें तो एल आई टू माइनस से ज्यादा स्टेबल है कौन, L I two plus. L I two plus ज्यादा स्टेबल है किससे, एल आई टू माइनस से। तो इस हिसाब से अपन पता लगा सकते हैं। यदि यही क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा जाए, किस तरीके से कि अलग अलग मॉलिक्यूल दे दिए जाए आपको, जैसे मैंने आपको मॉलिक्यूल दिए H two L I two and B two. In molecule के अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं, स्टेबिलिटी इनके लिए स्टेबिलिटी की बात करूं तो बॉन्ड ऑर्डर से पहले अपन अगर बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर तो अपने को कितना मिल रहा है, one one and one bond order मिल रहा है, तीनों का one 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 bond order मिल रहा है। स्टेबिलिटी फिर कैसे देखोगे? अब देखो मॉलिक्यूल अलग अलग आ गए, मॉलिक्यूल अलग अलग आ जाते हैं तो अपने को क्या करना है, अपने को इनका आंसर किससे देना है, ओवरलैपिंग से देना है। यहाँ ओवरलैपिंग कौन सी हो रही है, one S one S overlapping हो रही है। यहाँ पर कौन सी ओवरलैपिंग हो रही है, two S two S overlapping हो रही है। अपन ने अभी देखा बॉन्ड किसके कारण बन रहा था, टू एस टू एस के कारण। यहाँ कौन सी ओवरलैपिंग होगी, two P and two P से ओवरलैपिंग होगी। तो सबसे अच्छी ओवरलैपिंग अपने पास कौन सी हुई, वन एस वन एस। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हुआ, एच टू। उसके बाद में कौन होगा बेटा, इन दोनों में देखें शेल सेम सेम है तो अपन क्या दे रहे देखेंगे डायरेक्शनल प्रॉपर्टी। तो डायरेक्शनल प्रॉपर्टी किसमें ज्यादा होती है, पी ऑर्बिटल में। तो उसके बाद में स्टेबिलिटी क्या आएगी, बी टू, और उसके बाद में क्या आएगी, एल आई टू। तो ये स्टेबिलिटी ऑर्डर आ गया, क्या आ गया, स्टेबिलिटी ऑर्डर। नेक्स्ट अपन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which of the following process the bond order has increased and paramagnetic character has changed to diamagnetic? नीचे दिए गए किस क्रम में आबंध कोटि बढ़ गई और अनुचुंबकीय गुण प्रतिचुंबकीय में बदल गया? आबंध कोटि बढ़ गई मतलब बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज हो गया। बॉन्ड ऑर्डर के लिए देखते हैं अपन, एनओ से मैं एनओ प्लस जाता हूं, O2 से मैं O2 minus two जाता हूं। यहां बॉन्ड ऑर्डर कितना था, सीधा लिख रहा हूं मैं, डायरेक्ट पढ़ाया हुआ अपना 2.5, यहां कितना आएगा 3, यहां दो बॉन्ड ऑर्डर है, यहां कितना आएगा 1। नेक्स्ट है O2 से O2 plus one, bond order 2, यहां कितना आएगा 2.5 आएगा, कितना आएगा 2.5। N2 से N2 plus one, three आया और यहां कितना आएगा 2.5 आएगा, कितना आएगा 2.5। यहां बॉन्ड ऑर्डर 2.5 से 3, यहां 2 से 1, यहां 2 से 2.5, 3 से 2.5 बॉन्ड ऑर्डर आया। बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज किसमें किसमें हो रहा है? आबंध कोटि बढ़नी चाहिए, बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज होना चाहिए। बॉन्ड ऑर्डर इसमें इंक्रीज हो रहा है, इसमें डिक्रीज हो रहा है, कैंसिल हो गया, इसमें इंक्रीज हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, इसमें डिक्रीज हो रहा है, कैंसिल हो गया। तो ये दो ऑप्शन तो अपने से अपने पास रिमूव हो गए। कौन से कौन से? ये दो बचे, O2 से O2 plus one and NO से NO plus one. अब इनमें पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी देखते हैं। अगर इसमें ध्यान रखना, कोई भी ओड नंबर इलेक्ट्रॉन है, तो कैसा होगा वो? पैरामैग्नेटिक होगा, मतलब हिंदी में बोलेंगे अणुचुंबकीय। ओड नंबर मतलब विषम संख्या, कोई भी विषम संख्या इलेक्ट्रॉन होगा तो कैसा होगा? पैरामैग्नेटिक होगा। इसमें किसको काउंट करना है? 10 एंड 16 को इसमें काउंट करना है आपको। 10 एंड 16 को इसी में काउंट करना है, मतलब है ये कैसे इवन नंबर है, पर अपने को कैसे लेके चलने हैं? पैरामैग्नेटिक लेके चलने हैं। अगर इवन नंबर इलेक्ट्रॉन हुए तो कैसा होगा वो? डायामैग्नेटिक होगा, प्रतिचुंबकीय। कैसा? प्रतिचुंबकीय होगा। किसको छोड़कर? 10 एंड 16 को छोड़कर। किसको छोड़कर? 10 एंड 16 को छोड़कर। विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन आता है, पैरामैग्नेटिक होगा। काउंट किसको करना है? 10 एंड 16 को काउंट करना है। इवन नंबर में आया डायमैग्नेटिक होगा, प्रतिचुंबकीय होगा, 10 एंड 16 को छोड़कर। देखते हैं अपन, ये दो ऑप्शन है अपने पास, एक तो ये रहा और एक ये रहा। यहां कैसा है ये? 15 नंबर इलेक्ट्रॉन हुए, 15 है, कैसा? ओड नंबर, तो कैसा हो गया ये? पैरामैग्नेटिक। कितने हो गए? 14, तो ये कैसा हो गया? डायामैग्नेटिक। इसमें देखते हैं अपन 16, 16 को अपने को किसमें काउंट करना है? ओड नंबर में काउंट करना है, कैसा होगा? पैरामैग्नेटिक, तो ये होगा पैरामैग्नेटिक। और टू प्लस वन फिफ्टीन, तो ये भी कैसा आ गया? पैरामैग्नेटिक। तो इसमें ये दोनों ही पैरामैग्नेटिक मिल रहे हैं, जबकि इसमें ये पैरामैग्नेटिक और ये कैसा है? डायामैग्नेटिक है। तो अपन ये बोल सकते हैं अपना आंसर कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। Two pi and half sigma bond are present in, अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है ये। दो पाई तथा आधा सिग्मा बंध निम्न में से किसमें उपस्थित है? ऐसा पता लगाने के लिए, ऐसा पता लगाने के लिए पहले तो बात तो ये कर लेते हैं, दो पाई का मतलब दो बॉन्ड ऑर्डर हो गया, हाफ सिग्मा का मतलब आधा बॉन्ड ऑर्डर हो गया। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना हो गया इसका? इसका मतलब हो गया बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा अपने पास? 2.5। बॉन्ड ऑर्डर का मतलब क्या है? Average bond between two atom, दो एटम के बीच में जितना बॉन्ड होगा उतने उसे एवरेज बॉन्ड होगा, उसे ही क्या कहा जाता है? बॉन्ड ऑर्डर या बंध क्रम कहा जाता है। क्या? बंध क्रम। तो पहले अपन देख लेते हैं, अपने सीधा सीधा आंसर आ जाने की आ जाएगा शायद। देखते हैं इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना है, दो, इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना आया? तीन। इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना आया? 2.5। इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना आया? 2.5। बॉन्ड ऑर्डर अगर सेम आ गया है, बॉन्ड ऑर्डर अगर सेम आ गया है तो अपने को एनर्जी डायग्राम बनाना ही पड़ेगा, एनर्जी डायग्राम बनाना ही पड़ेगा। O2 और N2, O2 और N2 का bond order, sorry energy diagram दोनों का ही अलग-अलग बनता है। अपन देखते हैं क्या-क्या एनर्जी डायग्राम बनता है। अगर N2 का एनर्जी डायग्राम बनाता हूं मैं, एनर्जी डायग्राम ये किसका है? N2 के लिए बनाएंगे अपन, और ये यहां पर O2 के लिए एनर्जी डायग्राम बना रहे हैं। ये एनर्जी डायग्राम है किसका? O2 का। इसका नेम क्या है? Sigma one S, sigma one S star, sigma two S, sigma two S star, Sigma two p Z pi two p x and pi two p y. Molecular axis किसे ले लेते हैं अपन? जेड एक्सिस को ले लेते हैं। किसको ले लेते हैं? जेड एक्सिस को। तो ये क्या बन जाएगा? Sigma two p Z star pi two p x star pi two p y star sigma two p Z star pi two p x star sigma sorry pi two p y star sigma two p Z pi two p x बराबर pi two p y sigma two s star sigma two s sigma one s sigma one s, ये स्टार और ये सिग्मा वन एस। अब अपन एनर्जी इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं। टू, इसमें देखें पॉजिटिव था, ओ टू भी क्या था? ओ टू भी अपने पास पॉजिटिव है, ओ टू भी पॉजिटिव है। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हुए अपने पास? Thirteen, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. यहां फिल करें, कितने हुए? फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन हुए। Two, four, six, eight, fourteen, fifteen. चाहे इसमें रहे चाहे इसमें रहे, क्योंकि दोनों की एनर्जी कैसी है? सेम है। जिनकी एनर्जी सेम होती है उन्हें डिजेनरेटेड ऑर्बिटल या फिर समभ्रंश कक्षक बोलते हैं, ऑर्बिटल्स बोलते हैं। अपन देखते हैं अब ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ये जो बीच में रखे गए हैं ये क्या है? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल किसको रिप्रेजेंट करता है? एक बॉन्ड को रिप्रेजेंट करता है। किसको? बॉन्ड को। ये बीएमओ एक बॉन्ड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एंटी बॉन्डिंग उसी बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी बन गई उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसने बॉन्ड बनाया, इसने ब्रेक कर दिया, इसने बनाया, इसने ब्रेक कर दिया। इसके सारे के सारे जो लास्ट बचे हुए हैं बॉन्ड वो कौन से कौन से हैं? बीएमओ वाले हैं। ये एंटी बॉन्डिंग में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। बीएमओ में कौन से कौन से हैं? ये एक तो पाई, ये एक पूरा बॉन्ड किस, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये पाई को, एक पाई, दो पाई, और ये हाफ क्या हो गया? सिग्मा हो गया। क्या हो गया? सिग्मा। तो इसमें क्या हो गए? Two pi, हाफ सिग्मा। एक इलेक्ट्रॉन अगर दो इलेक्ट्रॉन होते तो कितना क्या हो जाता, पूरा सिग्मा हो जाता, पर एक इलेक्ट्रॉन है तो हाफ सिग्मा रिप्रेजेंट करेगा। इसमें अपन देखें, इसने बनाया, इसने ब्रेक कर दिया, इसने बॉन्ड बनाया, इसने ब्रेक कर दिया, ये बना रहे हैं और ये ब्रेक कर रहा है। ये किसमें पड़ा है, पाई में, तो ये किसको तोड़ेगा, पाई को ही ब्रेक करेगा। किसको ब्रेक करेगा, पाई को। तो ये हाफ ब्रेक हो जाएगा, किसके कारण, इसके कारण। तो यहाँ कितना बॉन्ड बचा, ये एक तो पूरा सिग्मा है, ये एक पूरा पाई है, और इसने आधा पाई तोड़ दिया, आधा पाई ब्रेक कर दिया, तो ये आधा पाई यहां से ब्रेक हो गया, तो यहां कितना पाई बचा, हाफ। तो यहां क्या होगा, one sigma and one and half pi, one sigma and one and half pi. तो इस हिसाब से अपन बता सकते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा जा सकता है। जैसे वो आपको पूछता O two minus two, O two minus two में कितने हैं, या O two minus one में बात करता, O two minus one, O two minus one का मतलब क्या हो गया, सेवनटीन इलेक्ट्रॉन हो गए, सेवनटीन हो गए, तो ये ऐसे आ जाएगा। तो कितने पाई टूट चुके हैं, एक तो पूरा पाई टूट चुका है और एक हाफ पाई टूट चुका है। तो O two minus one में कितना आता, एक पूरा पूरा sigma, one sigma and half pi, one sigma and half pi. Next question अपन देखते हैं, तो उसमें आंसर क्या आ जाएगा अपने पास, N two plus one answer आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, हाइड्राइड जो इलेक्ट्रॉन न्यून नहीं है वह है, the hydride that is not electron deficient. इसमें देखें इलेक्ट्रॉन न्यून का मतलब क्या है, जिसमें आठ से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं उन्हें इलेक्ट्रॉन न्यून कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रॉन न्यून कहा जाता है। और हाइपोवैलेंट, दो इंग्लिश में नेम है, याद रखना, हाइपोवैलेंट इलेक्ट्रॉन न्यून, हाइपरवैलेंट आठ से ज्यादा, हाइपोवैलेंट आठ से कम, हाइपोवैलेंट आठ से कम, हाइपरवैलेंट आठ से ज्यादा। इनमें अपन बात करते हैं S I H four, इसने चार बॉन्ड बना रखे हैं शेयरिंग कर कर, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए मेरे पास, एट इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं। कितने, एट इलेक्ट्रॉन। जबकि एल्युमिनियम हाइड्राइड में A L H H and H कितने हुए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं। इसमें कितने हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन। इसमें कितने हैं, एट इलेक्ट्रॉन। गैलियम वाले में देखें G A H H and H, कितने हो गए? सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने? Six electron. B two H six में देखें, किसमें? बी टू एच सिक्स में B H H H B H H H, यहां कौन सा बॉन्ड आता है? Three centre two electron bond. ये फॉल्स बॉन्ड है, इसमें कोई भी, सॉरी साफ नहीं हो रहा, हो गया, हो गया, एच, ये फॉल्स बॉन्ड है, तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं? ये दो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? ऑसिलेट करते रहते हैं। तो इस बोरोन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हुए? दो, दो चार एंड दो छह ही हुए, इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। ऐसे इसमें देखा जाए, इधर दो इलेक्ट्रॉन है, इधर दो इलेक्ट्रॉन है और इधर भी दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये हो गया किसमें? आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है। जबकि ये कैसे हैं तीनों के तीनों इलेक्ट्रॉन न्यून या हाइपोवैलेंट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं इनको? हाइपोवैलेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। The element that show greater ability to form pi pi multiple bond is. Pi pi बहुबंध बनाने की प्रबल योग्यता रखने वाला तत्व है। ये सारे के सारे एक ही ग्रुप के हैं, सारे के सारे एक ही ग्रुप के हैं। एक ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाने पर साइज इंक्रीज, ओवरलैपिंग डिक्रीज। एक ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाने पर साइज इंक्रीज, ओवरलैपिंग डिक्रीज, तो क्या होगा? पीपाई पीपाई बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी क्या होती जाती है? डिक्रीज होती जाती है। सबसे ज्यादा किसकी होती है पीपाई पीपाई बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी? कार्बन की होती है। Maximum tendency of formation of pi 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 bond किसकी? कार्बन की होती है, ड्यू टू स्मॉल साइज, है ना। सेकंड बात करें अपन, इसी के कारण क्या होता है, कार्बन में कैटेनेशन पावर मैक्सिमम, संकलन का गुण, कैटेनेशन पावर संकलन का गुण मैक्सिमम होता है, जिसके कारण ये बहुत से हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन करता है, जिसके कारण तुम एक सब्जेक्ट पढ़ते हो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो अपना आंसर आ गया कौन सा? सेकंड आ गया। कौन सा आ गया? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। The correct statement about ICl5 and ICl4 minus. Structure बतानी है इनके, दोनों कह रहे हैं दोनों की स्ट्रक्चर सेम है। पहले हाइब्रिडेशन काउंट करेंगे इनका। हाइब्रिडेशन काउंट किया ICl5 and ICl4 minus. Next question में देख, नेक्स्ट पेज पर देख लेते हैं। ICl5 and ICl4 minus. अपन ने देखा ICl5 में हाइब्रिडेशन आया S, पहले सिग्मा काउंट कर लेते हैं, पांच सिग्मा वन लोन पेयर। इसमें बात की चार सिग्मा दो लोन पेयर, चार सिग्मा दो लोन पेयर, पांच सिग्मा एक lone pair, S P three D two, इसमें भी S P three D two hybridization आ गया। कौन सा आ गया? S P three D two, और इसमें भी क्या आ गया? S P three D two hybridization आ चुका है। तो इसकी शेप कौन सी बनेगी? स्क्वायर पिरामिडल, स्क्वायर पिरामिडल। इसकी शेप कौन सी बनेगी? प्लेनर। कौन सा planar? Square planar, square planar बनेगी। इसकी शेप कैसी बनेगी? स्क्वायर प्लेनर बनेगी। जबकि इसकी कौन सी बनेगी? स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर पिरामिडल बनेगी, सॉरी स्क्वायर पिरामिडल बनेगी। तो देख लेते हैं अपन आंसर कौन सा आएगा अपना। पहले हम दोनों की संरचनात्मक है, no. ICl, ICl5 is square pyramidal and ICl4 is tetrahedral, no. ICl5 is trigonal bipyramidal and ICl4 minus is tetrahedral, no. ICl5 is square pyramidal and ICl4 minus is square planar, बिल्कुल राइट, फोर्थ आंसर अपना आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। The ion that has sp3d2 hybridization for the central atom is, निम्न में से किस आयन में केंद्रीय परमाणु का संकरण sp3d2 है? इसमें अपन ने देखा पहले में ही आयोडीन के पास कितने होते हैं electron? Seven, seven and one eight, eight में से सिक्स गए, सिक्स बॉन्ड बन गए, तो दो, एक लोन पेयर बच गया, तो एक लोन पेयर छह सिग्मा, टोटल हो गया सेवन, तो हाइब्रिडेशन आ गया sp3d3। सेकंड देखते हैं B R F two minus, B R seven one eight, eight में से टू गए, सिक्स बचे हैं अपने पास, सिक्स इलेक्ट्रॉन का मतलब तीन लोन पेयर, तीन lone pair plus two sigma. अपने ट्रिक सीखी थी कैसे काउंट करना है इनको, जल्दी से काउंट करने का तरीका बताया हुआ है मेरा। इसमें देखिए अपन सेवन एंड वन एट, एट में से टू गए, सिक्स, सिक्स का मतलब तीन लोन पेयर प्लस दो sigma S P three D, S P three D. I C L four minus के लिए बात करें, I C L four minus, I C L four minus में अपन देखते हैं सेवन होते हैं इलेक्ट्रॉन आयोडीन के पास, seven and one eight, eight में से फोर गए तो फोर में रहे अपने पास, फोर का मतलब दो लोन पेयर, दो लोन पेयर प्लस चार सिग्मा, टोटल हुए कितने? सिक्स, सिक्स का मतलब होता है S P three D two, क्या आ गया? S P three D two. तो अपने को पूछा क्या था? S P three D two पूछा था, आंसर आ गया अपना थर्ड आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं।
Among the following molecular ions C2 minus two, N2 minus two, O2 minus two, O2, which one is diamagnetic and has the shortest bond length. निम्न अणुओं आयनों में C2 minus two, N two minus two, O two minus two, O two को कौन प्रतिचुंबकीय है और उसकी आबंध लंबाई सबसे कम है? आबंध लंबाई सबसे कम हो और प्रतिचुंबकीय हो। देखते हैं कौन। C two minus two, bond order count करते हैं पहले। इसका बॉन्ड ऑर्डर आया कितना? तीन। इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आया? वन। बॉन्ड ऑर्डर आया टू, बॉन्ड ऑर्डर आया कितना? टू। ये अपने पास बॉन्ड ऑर्डर आ गया। अभी अभी अपन ने फर्स्ट, सेकंड क्वेश्चन में अपन ने बताया था पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक कैसे बताना है। अगर इवन नंबर इलेक्ट्रॉन है तो कैसा? पैरामैग्नेटिक। किसको छोड़कर, सॉरी किसको काउंट करके, टेन एंड सिक्सटीन को काउंट करके। ओड नंबर इलेक्ट्रॉन, एग्जाम गलत लिख दिया आपने, इवन नंबर आएगा तो डायामैग्नेटिक, ओड नंबर आया तो यहाँ टेन एंड सिक्सटीन को अपने को छोड़ना है और यहाँ टेन एंड सिक्सटीन को अपने को काउंट करना है। देख लेते हैं सी टू माइनस टू कितने हुए इलेक्ट्रॉन, अपने पास इलेक्ट्रॉन हुए फोर्टीन, फोर्टीन का मतलब diamagnetic, eighteen diamagnetic, N two minus two sixteen, sixteen को अपने को पैरामैग्नेटिक इसमें काउंट करना है। ये कैसा आ गया? पैरामैग्नेटिक। ये भी कैसा आ गया? सिक्सटीन पैरामैग्नेटिक। तो डायमैग्नेटिक दो आ गए, पर इसने एक और पूछा है शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ, सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ किसकी होगी? बॉन्ड लेंथ इनवर्स होती है किसके? बॉन्ड ऑर्डर के। जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा होगा उसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी, उसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी? कम होगी। तो सबसे कम बॉन्ड लेंथ किसकी होगी? फर्स्ट की सबसे कम बॉन्ड लेंथ होगी। क्या होगी? फर्स्ट की सबसे कम बॉन्ड लेंथ होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं, among the following the molecule expect to the stabilize by the anion formation is C two O two N O F two. निम्न में से किस अणु के ऋणायन का निर्माण स्थायी होगा?
ऋणायन मतलब उसको एक इलेक्ट्रॉन दिया जा रहा है, उसको एक इलेक्ट्रॉन दिया जा रहा है। किसी भी मॉलिक्यूल में एक इलेक्ट्रॉन देने पर अगर उसका बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज होता है तो उसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। अगर इलेक्ट्रॉन देने पर उसका बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होता है तो उसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज होगी। ये विशेष ध्यान रखना, यदि किसी भी मॉलिक्यूल में एक इलेक्ट्रॉन देने पर, किसी भी मॉलिक्यूल में एक इलेक्ट्रॉन देने पर उसकी स्टेबिलिटी क्या हो रही है, ओ सॉरी, उसका बॉन्ड ऑर्डर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो उसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो रही है। अगर एक इलेक्ट्रॉन देने पर, एक इलेक्ट्रॉन देने पर, उस एक इलेक्ट्रॉन देने पर बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है तो उसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो रही है। जैसे अपन देखें O2 से O2 minus one बनाएंगे, F2 से F2 minus one बनाएंगे, NO से NO minus one बनाएंगे, C2 से C2 minus one बनाएंगे। यहां बॉन्ड ऑर्डर नोट किया मैंने, दो है, यहां बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 1.5 है, यहां बॉन्ड ऑर्डर कितना है 1 है, यहां अपन देखा बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 0.5 आएगा, कितना आएगा 0.5। यहां देखा बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है, यहां बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 2 आएगा, यहां बॉन्ड ऑर्डर देखा कितना आएगा 2 आएगा, यहां देखा कितना 2.5 आएगा। एक ही स्पीसीज में बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज हो रहा है, बाकी सभी स्पीसीज में बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है। 2 से 1.5, 1 से 0.5, एंड 2.5 से 2, 2 से 2.5, तो आंसर आ जाएगा फोर्थ आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फोर्थ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, HF has highest boiling point among hydrogen halides because it has. HF का क्वथनांक हाइड्रोजन हैलाइड में उच्चतम होता है, इसका कारण है। बेटा जी जब भी बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट इनका मेनली रीजन आ जाए तो सबसे पहले अपने को हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखनी है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग अगर अपने को वर्ड मिल रहा है तो अपने को उसकी तरफ ध्यान खींचना है। और भी रीजन होते हैं, परंतु सबसे पहले अपने को कहां पर अटैक करना है कि हाइड्रोजन नजर आ रहा है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की ओर अटैक करना है। एच एफ है, हाई ई एन वालों के साथ जुड़ा हुआ है। जब भी hydrogen high E N phone phone से अटैच होगा तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। तो अपने पास स्ट्रॉन्गेस्ट हाइड्रोजन बॉन्डिंग कौन सी होगी, फर्स्ट स्ट्रॉन्गेस्ट, आंसर आ जाएगा strongest hydrogen bonding. Next question देखते हैं। The structure of the beryllium chloride in the solid state and vapour phase respectively are. Beryllium chloride की संरचनाएं ठोस अवस्था तथा वाष्प अवस्था, solid state and vapour state. Beryllium chloride BeCl2, आपने पढ़ा था तब देखा था कि बेरिलियम क्लोराइड BeCl2 अगर सॉलिड ऐसे लिखा हुआ आया है तो ये क्या बनाता है? पॉलीमर बनाता है। वरना BeCl2 किसमें रहता है? डाइमर की फॉर्म में रहता है। किसमें रहता है? डाइमर। किसकी फॉर्म में रहता है? डाइमर। कैसे देखते हैं अपन। BeCl2 solid लिखा हुआ है आपके पास, तो किस हिसाब से रहता है ये? Three centre two electron bond, Be Cl Cl Be Cl Cl coordinate, ऐसे काफी बड़ी बड़ी श्रृंखलाएं बनती हैं, ऐसे बोल सकते हैं अपन एन। इसको अपन बोल देते हैं यहां से लेकर इस बॉन्ड को three centre four electron bond, three centre four electron bond. Next बात करते हैं अपन डाइमर के लिए बात करें, dimer B E C L C L B E C L C L, ये डाइमर है। ये वेपर फेज में डाइमर की फॉर्म में रहता है, जबकि सॉलिड स्टेट में किसमें रहता है? पॉलीमर की फेज में रहता है। किस फेज में रहता है? पॉलीमर की फेज में रहता है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, among the following species the diamagnetic molecule is, निम्न स्पीसीज में प्रतिचुंबकीय अणु है। अपन पहले ही बता चुके हैं, ये अगर इवन नंबर में आया तो कैसा होगा? डायमैग्नेटिक। किसको छोड़कर? टेन एंड सिक्सटीन को छोड़कर। दोबारा लिख देता हूं मैं, even number diamagnetic, odd number paramagnetic. Even number कौन सा हो गया? टेन एंड सिक्सटीन को अपने को काउंट नहीं करना है, टेन एंड सिक्सटीन को अपने को पैरामैग्नेटिक में काउंट करना है। तो ये सिक्सटीन आया, कैसी स्पीसीज हो गई? पैरामैग्नेटिक। बी टू टेन आया, कैसी species? Paramagnetic. CO diamagnetic, NO paramagnetic. तो अपने पास कौन सा हो गया? सीओ क्या हो गया? डायामैग्नेटिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। During the change of O2 to O2 minus, the incoming electron gas goes to the orbital. O2 to को O2 minus में परिवर्तित करते समय आने वाला इलेक्ट्रॉन किस, किस, जिस कक्षक में जाएगा वह है। O2 का डायग्राम बनाना पड़ेगा अपने को। इसमें अपन ने बनाया था अभी O2 का डायग्राम, O2 का डायग्राम बनाया था तो उसमें ऊपर अपन ने देखा था एनर्जी डायग्राम ये था O2 का, sigma two P Z pi two P X pi two P Y sigma two P Z star pi two P X बराबर पाई टू पी वाई स्टार। नीचे एट फिल हो गए थे, ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen, कौन सा पूछा है? ओ टू थे ओ टू किसमें जाएगा? Pi two P X star pi two P Y star, इन दोनों में से किसी एक में जाएगा। तो अपने पास स्टार के दो हैं, <coughs> sigma two P Z and pi two P X, तो आंसर आ जाएगा pi star two P X. Next देखते हैं क्वेश्चन, श्रृंखलन का सही क्रम है, the correct order of catenation power. अपने को पता है ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाते हैं। कैटेनेशन पावर अभी अपन ने बात की थी, टॉप टू बॉटम जाते हैं, साइज क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ओवरलैपिंग डिक्रीज होगी, कैटेनेशन डिक्रीज होगा, सबसे ज्यादा कैटेनेशन इसमें, फिर इसमें, इसमें ऑलमोस्ट सेम कैटेनेशन पावर होगी। कैसी होगी? सेम कैटेनेशन पावर होगी। तो अपन बोल सकते हैं आंसर अपना कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम, ये फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। The relative strength of inter ionic intermolecular force in in increase decrease order, अंतरायनिक अंतराणविक बलों के सापेक्ष समर्थन सामर्थ्य का घटता क्रम है। देखो बेटा, आयन आयन तीन वर्ड दे रखे हैं, ion ion, ion dipole dipole, ion dipole, ion ion. तो सबसे ज्यादा जो होगा आयन आयन होगा। ये एक टाइप से क्या हो गया, आयनिक बॉन्ड हो गया।
मैक्सिमम अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। क्या लगेगा? मैक्सिमम अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। फिर सेकंड क्या होगा? आयन डायपोल। थर्ड क्या होगा? डायपोल डायपोल। ऐसा ऑप्शन अपने पास थर्ड ऑप्शन आ गया ऐसा। नेक्स्ट देखते हैं अपन, the dipole moment of CCl4, CHCl3 and CCH4। अपन एक, एक रूल पढ़े थे अपन ने, if central atom have no lone pair then lateral atom are same, then dipole moment of compound, if central atom have no lone pair and lateral atom are same, if central atom have no lone pair and lateral atom are same and lateral atom are same, ये रूल ध्यान रखना। If central atom have no lone pair, कोई लोन पेयर नहीं है सेंट्रल एटम के पास, and lateral atom are same, then dipole moment of compound always zero. तो CH4 का कितना आएगा अपने पास? जीरो। CCl4 का कितना आएगा अपने पास? जीरो। कोई भी आ जाए अपने पास। PCl5 का कितना आएगा? जीरो। IF7 का कितना आएगा? जीरो। CO2 का कितना आएगा? जीरो। अगर सेंट्रल एटम के पास कोई लोन पेयर नहीं हुआ, लेटरल एटम सेम हुआ, तो डायपोल मोमेंट की वैल्यू ऑलवेज जीरो मिलेगी अपने को। कितनी मिलेगी? जीरो। तो इन दोनों की CCl4 and इनकी क्या हो गई? जीरो डायपोल मोमेंट हो गया किसका? CH4 जीरो आ गया, CCl4 का कितना आ गया? जीरो आ गया। बचा कौन? CHCl3, इसका डायपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा, इनका इन दोनों से ज्यादा होगा, तो ये CCl4, CCl4 का जीरो और इन दोनों का ज्यादा हो गया, आंसर आ गया फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, the bond order and the magnetic character of the CN minus ion are, CN minus के आबंध क्रम तथा चुंबकीय अभिलक्षणीय गुण हैं किसके? CN minus कितने हुए इलेक्ट्रॉन हुए टोटल कितने? 14। 14 पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? 3। 14 कैसा है? इवन नंबर है, तो क्या होगा? डायामैग्नेटिक।
कैसा होगा? डायमैग्नेटिक, बॉन्ड ऑर्डर तीन एंड डायमैग्नेटिक। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, द्रव एथिल एसीटेट में उपस्थित अंतराण्विक बल है, इसमें अपन लंदन फोर्स बोल सकते हैं और डायपोल डायपोल, हाइड्रोजन बॉन्ड एक डायपोल डायपोल अट्रैक्शन फोर्स ही है, तो कौन सा बोल देंगे? थर्ड क्वेश्चन बोल देंगे, आंसर बोल देंगे इसमें, यहीं दे रखा है इसमें London and dipole dipole. Next question देखते हैं अपन, Arrange the following bond according to their average bond energy in the deciding descending order. निम्नलिखित आबंधों को उनके औसत आबंध ऊर्जा के अनुसार घटते क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। अपन ने अभी बताया था बॉन्ड एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? ओवरलैपिंग के, एंड ओवरलैपिंग इनवर्स होती है किसके? साइज के। ये ऑर्डर ध्यान रखना, बॉन्ड एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? ओवरलैपिंग के, और इनवर्स होती है किसके? साइज के। किसके? साइज के। तो अपन ने देखा यहां कौन सा है, कार्बन कार्बन सेम है इनमें सब में, और फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है। ये क्या है? Decreasing order, sorry increasing order है साइज का। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड एनर्जी किसकी आएगी? सी एफ बॉन्ड की, फिर कार्बन क्लोरीन बॉन्ड की, फिर कार्बन ब्रोमीन बॉन्ड की, फिर कार्बन आयोडीन बॉन्ड की। ये किसका ऑर्डर आ गया? बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर आ गया। अगर वो बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर पूछता तो सबसे ज्यादा कार्बन आयोडीन, फिर कार्बन ब्रोमीन, फिर कार्बन क्लोरीन, फिर कार्बन फ्लोरीन। तो बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर आ गया carbon fluorine, carbon chlorine, carbon bromine, carbon iodine. Bond length का ऑर्डर आ जाएगा इसका जस्ट अगेंस्ट, तो आंसर आ जाएगा अपने पास सेकंड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, if the magnetic moment of a of a dioxygen species is 1.73 BM, it may be। इस ट्रिक के लिए ध्यान देना, 1.73 किसी का भी मैग्नेटिक मोमेंट अगर 1.73 है तो उसका मतलब उसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन, अनपेड इलेक्ट्रॉन उसके पास कितने हैं? वन अनपेड इलेक्ट्रॉन है उसके पास। और एमओटी में अगर देखें अपने पास, अपने पास अपने सिलेबस में नियोन Ne2 तक, Ne2 तक है, कहां तक है? Ne2 तक है। तो इसमें अपन देखें तो 10 एंड 16 पर अगर 10 एंड 16 इलेक्ट्रॉन होते हैं, कितने 10 एंड 16 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने मिलते हैं अपने को?
कितने मिलते हैं? दो अनपेड इलेक्ट्रॉन मिलते हैं। कितने मिलते हैं? दो। अगर टेन एंड सिक्सटीन अगर इलेक्ट्रॉन अपने पास हैं तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने मिलेंगे अपने को? दो मिलेंगे। कितने मिलेंगे? दो अनपेड इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो यहाँ मैग्नेटिक मोमेंट अपना कितना आएगा? टू पॉइंट एट थ्री आएगा। बाकी जितनी भी, बाकी जितनी भी पैरामैग्नेटिक स्पीसीज हैं सबका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? वन पॉइंट सेवन थ्री आएगा। कितना आएगा? वन पॉइंट सेवन थ्री आएगा। और बाकी सभी में टेन एंड सिक्सटीन में कितना आएगा? टू पॉइंट एट थ्री, क्योंकि यहाँ अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? दो, जबकि यहाँ पर कितने होंगे? वन पॉइंट सेवन थ्री। कितनी, जितनी भी कोई स्पीसीज आ जाए, जैसे आप बोलोगे H two minus one paramagnetic है तो इसका कितना आएगा मैग्नेटिक मोमेंट? One point seven three. O two minus one, one point seven three, O two plus one, one point seven three, N two minus one, one point seven three, N two plus one, one point seven three. सब में कितना आएगा? वन पॉइंट सेवन थ्री आएगा। किनको छोड़कर? टेन और सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन रखने वालों को छोड़कर। सिर्फ टेन और सिक्सटीन रखने वालों के पास कितना आएगा? टू पॉइंट एट थ्री आएगा। कितना आएगा? टू पॉइंट एट थ्री। तो अपन देख लेते हैं, इसमें सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन है, यहां पर अपन बात करें इसमें कितने हुए? फिफ्टीन। फिफ्टीन पर कितना आएगा? अनपेड इलेक्ट्रॉन एक है। यहां भी देख लेते हैं ओ टू है, इसमें भी ओ टू है, तो ये तो कैंसिल कैंसिल कैंसिल, इन दोनों में बात कर लें, ये ओ टू है नहीं इसमें, तो आंसर आ जाएगा अपना सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। The number of S P two hybrid orbital in a molecule of benzene is. इसमें बहुत कंफ्यूज होते हो तुम, क्या कार्बन है, नेक्स्ट पेज पर करते हैं अपन। एक कार्बन में कौन सा हाइब्रिडेशन है? इस कार्बन में sp2 हाइब्रिडेशन है। तो इसका मतलब क्या है, इसने तीन sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल बना रखे हैं, एक इस तरफ, एक इस तरफ और एक इस तरफ। तीन sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं, एक इस तरफ, एक इस तरफ और एक इस तरफ। इसने भी इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ।
हर एक कार्बन ने तीन, हर एक कार्बन तीन sp2 hybrid orbital रख रहा है, तो कार्बन टोटल कितने हुए? 6, तो कितने हो गए? 18 हो गए, क्योंकि 6 मल्टीप्लाई 3 कितने आ जाएंगे? 18 है, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, आज के लिए इतना ही, कल नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे अपन SPDF block and environmental chemistry. आज का अच्छा टॉपिक था, इंटरेस्टिंग टॉपिक था, इसको रिवाइज करना और मेनली अपन एमओटी पर विशेष ध्यान देना, क्योंकि हर साल एमओटी से क्वेश्चन आते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से। तो आज के लिए इतना ही, thank you.